How to upgrade airtel wallet. नमस्कार दोस्तों, मैं Mayank Bhardwaj आप सबका फिर से स्वागत करता हूं अपने आज की वीडियो में। मेरा आज का वीडियो उन सभी यूजर्स के लिए है जिनके पास में पेटीएम का वॉलेट है और वो उसे अपग्रेड करना चाहते हैं। तो चलिए पूरी जानकारी के लिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बोलना चाहूँगा, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पर आप सभी लोगों के लिए ऐसे ही यूजफुल वीडियो लाता रहता हूं जो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल साबित होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। आप में से काफ़ी लोग airtel payment bank का यूज जरूर करते होंगे और आप सभी को पता होगा उसके अंदर एक वॉलेट अकाउंट भी होता है। जब हम अपना airtel payment bank का अकाउंट बनाते हैं तो अपने आधार कार्ड वगैरह उसमें हम सब सबमिट कर देते हैं। मोबाइल पे आपको देखिए किसी भी तरह का ऑप्शन नहीं दिखाई देता कि आपका वॉलेट अपडेट है या नहीं अपडेट है, लेकिन जैसे ही आप अपने अकाउंट को पीसी पर ओपन करेंगे तो वो आपको एक मैसेज दिखा देगा कि अभी आपका अकाउंट अपग्रेड नहीं है तो आप इसे अपग्रेड करिए। अगर आपका अकाउंट अपग्रेड नहीं तो आपको काफ़ी सारे प्रॉब्लम उसके अंदर देखने को मिल जाती है। तो चलिए पहले मैं आपको एयरटेल की ऑफिशियल वेबसाइट पे ही ले जाके दिखा देता हूँ। ये मैंने गूगल पे एयरटेल सर्च किया और यहाँ से देखिए airtel.in के नाम से इसकी वेबसाइट है। तो हम इस वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। जब आप इस वेबसाइट को ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल वाला आइकन दिखाई देता है। आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ अपना मोबाइल नंबर लिखना है और अपना पासवर्ड या OTP यहाँ लिख के लॉगिन कर लेना है। तो चलिए यहाँ मैं जल्दी से अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड लिख के लॉगिन पे क्लिक कर देता हूँ। ये मैंने अपना अकाउंट यहाँ से लॉगिन कर दिया है। अब आपके सामने कुछ इसी तरह का इंटरफेस आता है, लेकिन यहीं पर देखिए आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है पेमेंट बैंक का, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पे यहाँ क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये आपसे पिन नंबर मांगेगा, तो आप यहाँ अपना पिन नंबर डालिए। तो चलिए यहाँ मैं अपना एमपिन डाल देता हूँ। एमपिन डालने के बाद आप सीधा सबमिट पे क्लिक करिए। सबमिट पे क्लिक करके देखिए आपके सामने ये पूरा का पूरा अकाउंट इस तरह ओपन हो जाता है। जैसे कि आप देखते हैं अभी ये मेरा जो बैलेंस दिखा रहा है 209 दिखा रहा है। अब यहीं पर देखिए आपको Add money का ऑप्शन दिखाई देता है और जस्ट इसी के आगे आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है अपग्रेड टू सेविंग अकाउंट, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पे यहाँ क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ मैं क्लिक कर देता हूँ। अपग्रेड टू सेविंग अकाउंट पे क्लिक करके देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाता है, जहाँ आपको अपना आधार नंबर डालना है, अपना फादर नेम डालना है, अपना पैन नंबर डालना है, सर्विस एनुअल इनकम आपको यहाँ शो करनी है, उसके बाद नॉमिनी नेम आपको यहाँ डालना है, उसका फर्स्ट नेम डलेगा, then last name डलेगा और रिलेशनशिप डलेगी। ये जो आपको रेड निशान दिखाई देता है ये चीज़ें आपको जरूर भरनी है। तो आप इन सब चीज़ों को यहाँ से फिलअप कर दीजिए। तो चलिए यहाँ मैं जल्दी से फिलअप कर देता हूँ। ये सब डिटेल मैंने यहाँ फिलअप कर दी है। अब मैंने इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया और सीधा प्रोसेस पे क्लिक करता हूँ। प्रोसेस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपकी इन्फॉर्मेशन आ जाती है। आप दोबारा से यहाँ प्रोसेस पे क्लिक करिए।
प्रोसेस पे क्लिक करिए, देखिए welcome to का मैसेज आपके सामने आ चुका है और यहाँ आपके सामने एक मैसेज आया है, we have registered to your request to upgrade to saving account. और इसके लिए आपको एक वेरिफिकेशन कराना होगा जो कि बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होगा। इसके लिए आपको जो इनके नियर बाय स्टोर होते हैं वहाँ पर जाके अपना वेरिफिकेशन करवाना होगा। तो इसको मैंने यहाँ से फिलअप कर दिया, इसको मैं यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। क्लोज करने के बाद देखिए जो अपग्रेड का ऑप्शन यहाँ आ रहा था वो यहाँ खत्म हो चुका है। अब अगर मान लिया मैं किसी को उसके माध्यम से मनी सेंड करता हूँ तो मैं देखता हूँ कि मुझे अपग्रेड करने का मैसेज दिखाई देता है नहीं दिखाई देता है। तो मैं यहाँ सीधा ट्रांसफर वाला ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। ट्रांसफर वाला ऑप्शन क्लिक करके देखिए मेरे सामने दो ऑप्शन आ चुके हैं, to our bank to other bank. तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो देखिए मुझे मैसेज दिखाई दे रहा है, you can upgrade to your banking point of UPI and send money. तो इस तरह आप बहुत ही आराम से अपने एयरटेल बैंक के वॉलेट को अपग्रेड कर सकते हैं, वो भी बिना किसी परेशानी के। तो मुझे उम्मीद है मेरे आज की इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को पता चल गया होगा कि हम किस तरह एयरटेल payment bank को अपग्रेड कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.